नमस्कार विदाड़तियों ये प्लेटफॉर्म पर पुनह अध्याफन का ये दोर हम शुरू करेंगे अपना चेप्टर चल रहा है वो चल रहा है मूलदिकार और मूलदिकारों में हम लोग मूलदिकारों के भूमिका तयार कर चुके हैं और आज हम लोग पहले मूलदिकार समानता के अधिकार का ध्यन करेंगे और ध्यन देन आपको मूलदिकार का पूरा चेप्टर है वो बहुत वाइड है तो उसको हम कई पार्टों में भांट के पड़ रहे हैं आज का जो हमारा अधिकार रहेगा वो रहेगा समानता का अधिकार लेकिन समानता के पूरे जो अधिकार है उसका पूरे जो आर्टिकल है पांच उनका अध्यन हम नहीं करेंगे बिल्कि समानता की जो अधिकार है उसका प्रमुक जो आर्टिकल है आर्टिकल 14 उसकी विश्तरत वेक्या हम जानेंगे आज की हमारी जो वेक्षा है उसका उद्दे से रहेगा कि कैसे हम उस समिधान के आर्टिकल 14 में जो दिवी सब्दावली है उसको समझें उसको पढ़ें और कैसे जो सब्दावली है और आर्टिकल जो 14 है वो हमारे लिए पृतियों की प्रिक्षाओं के दिल्यास से महत्वप अधिकार मूल अधिकारों से जोड़ी वी जो मेत्वपुन बाते हैं वो हमारी पहले वाले चेप्टर्स में पूरी हो गई हैं उसमें मैंने आपको आर्टिकल 12 से 35 तक की पूरी कहानी का जो ओवरिव्यू है वो बताया था मैंने आपको और आर्टिकल 12 और 13 की जो विश्त्रित वैख्या है वो भी हमने दो लेक्चर्स के माध्यम से कम्प्लीट करे थी आज हम समानता का जो अधिकार है पहले मैं बता दूँ आपको कि जो समानता का अधिकार है वो भारती समिधान के अनुछेद 14 से लेकर 19 तक सोरी 14 से 18 तक पाच अनुछेदों में नहीं था ये अनुछे 14 15 16 17 18 19 में फिर 17 का अधिकार शुरू होता है तो इस पूरे समानता का अधिकार जो पूरा अधिकार है अपना पूरा का पूरा पूरा जो समानता वाला पॉर्शन है उसमें से केवल और केवल है आज हम लोग आर्टिकल 14 की बात करेंगे आर्टिकल 14 है वो हम ही कह सकते हैं कि समानता का जो अधिकार वाला पूरा भाग है उसकी पूरे की पूरे की शान है या पूरे की ताकत है वो अनुछेद 14 तो अनुछेद 14 का सिर्षक पहले मैं बता दूं आपको अनुछेद 14 है वो क्या कहता है अनुचे चोधा का जो सिर्षिक है वो कहता है कि राजजे राजजे का मतलब यहाँ पर भारत है राजजे भारत के राजजे छेतर में किसी वेक्ति को विधी के समक्ष शमता और विधियों के समान सरक्षन से वन्चित नहीं करेगा राजजे भारत के राजजे छेतर में किसी वेक्ति को विधी के समक्ष शमता और विधियों के समान सरक्षन से वन्चित नहीं करेगा यह है आर्टिकल चोधा की लेंग्वेज जो समिधान में दर्ज है इस आर्टिकल की जो language है उसको मैं बोर्ड पर mention नहीं कर रहा हूँ पहले मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि समानता का जो अधिकार है उसमें जो समानता सब्द है उसके अर्थ क्या है पहले हम समानता का अर्थ को जानेंगे उसके पस्षात ही हम अनुच्छे चोधा की जो भासा है और उसकी भासा में जो सब्दावली प्रिवत की गई है उसका अर्थ जान पाएंगे ठीक से तो पहले हम मोटे तोर पर समानता का अर्थ जानते है तो समानता का अर्थ जानने के लिए नमर एक बात तो हमें ध्यान देने हैं कि समानता के अधिकार वाले इस portion में, हिस्से में, कहीं भी समानता क्या है, इसको प्रिभासित नहीं किया गया है। नहीं जो प्रस्तावना में समानता सब्द कहीं आया है, उसको समिधान में कहीं आगे चलकर किसी भाग में, किसी अध्याय में, किसी अनुछेद में, किसी अनुछे में, किसी अनुछे में प्रिवासित नहीं किया गया है, समानता का समाने अर्थ है, वो हम जानने का प्रियास मनुस्य समान नहीं है और मनुस्य के साथ समानता का बरताव हो जब यह sentence मैं बोल रहा हूं मनुस्य समान नहीं है जब मैं बोलता हूं कि समानता तो इसका मतलब यह निया कि मनुस्य समान है बिलकि मैं कहना चाहता हूं कि मनुस्य समान नहीं है उनके साथ समानता का बरताव होन समान एक जगर समानता मैं बोल रहा हूं कि मनुष्य समान नहीं है उनके साथ समानता का बरताव होना चाहिए तो समान नहीं है तो वास्ता में जो समानता का अर्थ चुपाव है वो इसमें चुपाव है कि मनुष्यों के साथ समानता का बरताव होना चाहिए जब मैं कह रहा कि मनुस्य समान नहीं है बराबर नहीं है सब तो उनके साथ कैसा विवार होना चीए समानता का तो समानता यहां पर जब मैं बोल रहा हूं तो समानता यहां पर भाव लिये हुए है समानता का भाव का मतलब है बराबरी का भाव यहां पर जब मैं समानता बोल रहा हूं तो मैं यहां पर समरूपता नहीं बोल रहा हूं समानता है वो समरूपता नहीं है सभी को समान कर दिया जाए यह भी समानता का भाव नहीं है सभी को समान कर दिया जाए या सभी समान होते हैं ये भी समानता का भाव नहीं है समरूपता का मतलब होता है सब को समान बना दिया जाए या सब का रूप बराबर कर दिया जाए वो समरूपता भी समानता नहीं है समानता वास्तों में हमें किसी अधिकार का बोध कराती है किसी तत्रह का नहीं करवाती है किसी fact का नहीं करवाती है कि ये समान है बलकि हमें अपने अधिकार का बोध करवाती है और समानता में ये भाव नीट है कि सभी व्यक्ति जो राज्ये में निवास कर रहे हैं उंके साथ समानता का बरताव होना चाहिए अक्सर सह समानता नहीं अक्सर से समानता तो जब हम यह कह रहे हैं कि समानता का व्यवार मनुश्य के साथ होना चीए तो इसका मतलब यह नहीं कि अक्सर से बिल्कुल एक जैसा समान व्यवार होना चीए यानि बिल्कुल एक जैसे या सभी के लिए बिल्कुल समान विवार में छूट दी गई है तो अक्सर से समानता सब को एक्दम से बराबर कर देना भी समानता नहीं है फिर समानता है क्या? देखो समानता का फिर अर्थी यह हुआ कि अगर हम किसी विशेश वेक्ती के लिए विशेश पुर्षकार के विवस्ता करें एक एक्जाम्पल के समझते हैं विशेश वेक्ती के लिए विशेश पुर्षकार देखे एक समान ने उधारने से हम समझ सकते हैं हम मानते हैं कि भारत सरकार और राजय सरकार के अधिन जो विभिन सरकारी सेवाएं हैं उन सरकारी सेवाओं में जो कारिर करमचारी हैं, कार्मिक हैं, अधिकारी हैं उन सब को, वो सब सरकारी हैं, सब सरकारी करमचारी और अधिकारी हैं उसके लिए विशेष व्यतन की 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 व्यत पुर्ण समानता तरक पुर्ण समानता तो न्याय पुर्ण समानता एक चीज़ आप यहां ठीक से समझ लें कि समानता है वो समानता है वो एक तरह से उद्देश से है लक्से नहीं है लक्से है न्याय पुर्ण न्याय पुर्ण समाजगी स्थापना करना या सोसाइटी को यह साधन है और यह न्याय पूर्ण समाज की स्थापना करना न्याय पूर्ण राज़े की स्थापना करना यह क्या है सद्धे अंतिम लक्षे है तो समानता है उसकी एक प्रिवासा हम यह कर सकते हैं कि न्याय पूर्ण या तरक पूर्ण या उचित कारणों या उचित बेद से जूड़ी हुए व्यवस्था है तो भी वह क्या है समानता को धारित किये तो वास्तम में हमने तो our जाना है वो नेगेटिव सेंस में जाना है border क्या नहीं है समाना जाना किया है पूरा चैप्टर जब आएगा तो आपके सामने समानता के सतिय वह विल्कुल किलियर हो जाएगी तो अभी के लिए हम जान चुके हैं कि अक्सर से समानता समानता नहीं है और हम यह भी जान चुके हैं कि समानता का जो मुख्य भाव है वह यह है कि सबी के साथ समानता का ब्रता हो न्याय पुरुन या उचित समानता का ब्रता हो अब हम बात करे कि अनुच्छ जो 14 है कि अश्कित लेंगवेज बता चुका हूं स्की भासा बता चुका हूं मोग में कि राज्जे राज्य की जब मैं बात कर रहा हूं तो भारत की बात है यह राज्य भारत की किसी भी राज्य चेत्र में यहीं राज्य है वो भारत के राज्य चेत्र में किसी भी वेक्ति को किसी भी वेक्ति को विधी के समक्ष समता और वीधियों के समान सरक्षन से वन्चित नहीं करेगा देखिए यहां पर मैं एक तो मैंने सम्ता सब्द काम में लिया है और एक मैंने जो सब्दावली काम में लिया है वो लिया वीधि के समख सम्ता दूसरी सब्दावली जो मैंने काम में लिया है नमबर एक ही है, नमबर दो ही है, दूसरी जो काम में लिए हो लिए है, विदियों का समान सरक्षन है, विदि के समक्ष समता विदियों का समान सरक्षन है, मैं आपको आधुनिक जो शब्द विज्ञान है और शब्द विज्ञान के जो अर्थ हैं, उसके हिसाब से अगर बत स्वास to sam हम देखे दिखेए इकवलटी का दूसरा सब्द बनता है समानता ग़ा समता बनता है लेकिन समता के लिए जो उचित सब्द है वह है एक्विलिटी और समानता के लिए जो उचित सब्द है वह है एक्विलिटी एक्विलिटी समिधान इन दोनों सब्दों में कोई भेद नहीं करता है समिधान में जो सब्द काम में लिया गया वह काम में लिया गया 58 संसोतन के बाद में जब समिधान का हिंडी प्रारूप अधिकर तुरूप से प्रकाशित करने का संसोतन समिधान में हो गया उसके पस्चात समिधान के जो हिंडी संस्क्रेण है उसमें सम्ता सब्द भी कहीं कहीं मिलता है लेकिन हम बात करेंगे कि समानता और समता है वो आधुनिक जो सब्द कोष है आधुनिक जो सब्द विज्ञान है उसके अंतर के तोनों में मामूली सा अंतर है और वो अंतर यह है कि समता है वो एक राजनितिक विचार है मैं कह सकता हूँ राजनितिक विचार है और समानता है वो एक समाजिक विजार है जब हमें समाजिक भेदभाओं के समाप्ति करनी हो यानि किसी कानून के दोरा, किसी एक्ट के दोरा, किसी निरने के दोरा तो हम समानता सब्द का मिलेंगे समाजिक समानता का मतलब है समाजिक भेदभाओं की समाप्ति तो यह समाजिक अवधारन है और यह राजनितिक अवधारन है समानता सब्द में यह है कि सभी के लिए बराबर treatment सब को बराबर यहने एक ही लकड़ी से हाखना सब के लिए बराबर और सम्धा में है कि जो दमित है या कमजोर है थोड़ा सा उसके लिए protective काम करना अर्थार्थ बराबर नहीं करके न्याय पुरुन इसमें न्याय पुरुन सब्दाएगा न्याय पुरुन ये क्या है न्याय पुरुन है और ये हमें बराबरी की बात करता है समानता यहाँ पे है ये बराबर अधिकार बराबर सुईधाएं देने की बात करता है जबकि ये नियायपुरन समानता की बात कर रहा है, यानि नियायपुरन समानता की बात कर रहा है, नियायपुरन समानता है वो अपने आप में समता है, समिधान का जो ये भाग है भागतीन और इसका नुचियत जो 14 है, वो कहीं भी इन दोनों सब्दों में अंतर नहीं करता है इसलिए आप देखते होंगे, पॉलिटिकल साइंस की जो बूक्स हैं, उसमें जगे जगे आपको कहीं समानता मिलेगा, कहीं समता मिलेगा, और हमें इस आर्टिकल को समझने और पढ़ने के लिए, हमें भी इन सब्दों में इस सब्द विग्यान में नहीं फसना है, हमें समान विधि के समक्षंता और विधियों के सम्मान सरक्षन से वंचित नहीं किया जाएगा, तो यहां पे देखो दो अपने पास दो फ्रेज आ गए हैं, दो वाक्यांस आ गए हैं, विधि के समक्षंता और विधियों का सम्मान सरक्षन, तो दो फ्रेज आ गए हैं, हम बारे बा हैं, क्या इनका अर्थ एक जर्साई है या इनके कुछ गूड नहितार्थ है? क्या परत्यों की प्रिक्षाउं में से सवाल भी बनते हैं कि विधी के समख, संता का अर्थ गया है, विधियों का सम्मान सरक्षन है, उसका अर्थ यह हमारा आज का इस जो लेक्चर है इसका मुख्य उद्य से है यह जानना तो विदी के समक्त समता पहले में एक एक सब्द कॉंडर लाइन कर रहा हूं या उसको गोला लगा रहा हूं विधी और दूसरे में लगा रहा हूं विधियों यानि कहने का मतलब दो फ्रेज जो समि दिखावा है याइनि एक वचन है यह ज surreal सब्दों में अपके सामने हो जाएगा तो पहले मैं मिठा रहा हूँ और पहले हम पढ़ेंगे विदी के समक्ष सम्ता इसको हम जानेंगे सबसे पहले कि विदी के समक्ष सम्ता है वो वास्तम में क्या है पुनाय मैं इसको round कर रहा हूँ, विधी सब्ध है यहाँ पर वो एक वचन को indicate करती है तो देखो सबसे पहले इसकी विशेस्ता मैं इसके सामने लिखता हूँ कि ये British प्रभाव है यनि भारती समिधान में जब विधी के समक्ष समता फ्रेज काम में ले गई है तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो हमारे समिधान पर प्रभाव प्रेलिक्षित करती है वो British प्रभाव है यनि मूल रूप से ये पदावली ये जो सब्दांस है इसका जो भाव है वो British राजनितिक व्योस्ता में British समिधानेक व्योस्ता में चुपा हुआ है तो यह एक तो British प्रभाव लिए होगे, नमर एक, नमर दो, मैं यह कह सकता हूँ, कि यह नकारात्मक अबधारना है, नकारात्मक है, कैसी अबधारना है, नकारात्मक अबधारना है, तीसरा मैं यह कह सकता हूँ, कि British प्रभाव है और नकारात्मक अबधारना है, और आपने न की नाम सुना होगा एवी डायसी का एवी डायसी एक बृटिस विधिवेता हैं एवी डायसी और पुस्तक में विधी के शाशन का सिध्धान्त प्रकाशित किया था A V Diocese की जो पुस्तक थी वो भृटिश सम्यदान को लेकर थी और उने मैं Vidaang सासन को प्रतीपाधित क्या था तो हम यहांपे इस सेंस में केवल यह जानेंगे कि A V Diocese का Vidaaga सासन क्या था और A V Diocese का जो Vidaang सासन है वो कैसे हमारे समिधान में विदी के समक्ष शंता ग्रूप में प्रकाशित हुआ है या एवी डाइसी से हमारा समिधान किस तरह से प्रभावित हुआ है तो यह जानेंगे हम लेकुर डाइसी के जो विदी का सासन है उसके मुख्य ते तीन पाइदान थे तीन बातों दोनों ने उलेक किया था विदी की सासन में पहला ये था विदी की सर्वच्चता विदी की सर्वच्चता एक बात विदी की सर्वच्चता का मतलब है विदी सबसे उपर है विदी से उपर कोई भी नहीं है और इसको दूसरी सब्दों में बोलों में तो यह बोल सकता हूँ कि विदी सबसे उपर है और किसी भी वेक्ति को जब तक कि उसने किसी विदी का उलंगन नहीं किया हो दंडित नहीं किया जा सकता जब मैं यह बोल रहा हूँ किसी भी व्यक्ति को जब तक उसने किसी उपलब्द विदी का उलंगन नहीं किया है उसको हम दंडित नहीं कर सकते तो उसका अर्थ है कि विदी सबसे उपर हो गई है व्यक्ति को दंड किस से मिलना है विदी से और उसने विदी का उलंगन किया यह नहीं है तो वो दंडित नहीं होगा यहीं किसकी महिमा बताएगी है विदी की विदी सबसे उपर है तो डाइसी का जो विदी का सासन है उसमें विदी की सरवचता है विदी सबसे उपर है अगर प्रधान मंत्री का है, राश्चपत्री का है, समिधान का है, तो हम यह बात करेंगे, कि सार्षन भारत में जो है, वो विधी का ही है, क्योंकि विधी है, वो समिधान क्या है, विधी है, समिधान हमारे देश की मौलिक विधी है, और जो ताकत मिली हुई है, प्रधान मंत्री, राज्ट पतरी, मंद्री, मंदलगों, राज्जे की सरकारे у divorced और विदी के शासन का पेला भाग görd है, दूसरा भाग है, विदी के समक्ष शम्ता, यह दूसरा वाला भाग है, यह यह उसका दूसरा भाग है, वो हमारे सम्धान के आर्टिकलdy 14 में विदी के सामने सब ब्राबर होंगे सब के लिए एक जैसी विदियां होंगी सब के लिए विदियां कैसी होंगी एक जैसी विदियां होंगी यह तीसरा भाग था वो अपने भारत के संस में लागू नहीं होता दोनों यह लागू हो रहें तब विदी की सर्वचता लागू है अपने भारत में विद्धान सर्वच्चे है न संसत सर्वच्चे हैं न कुछ और सर्वच्य हैं क्वेफirasillakon 5 process तो दो इसके पाइधान लागऊ वढ़ा जो थैसे पाइधान नहीं करेंगे विद्रीक जाशम कि क्योंकि थैसरा पाइधानियो कि लिए भी आलगे बिरीट इते ही इस सिस्टम के लिए है हमारी भारत में इभारत में नहीं होता है और वो इस बात को लेकर है तीसरा समिधान, तीसरा जो सिद्धान्त है इसका वो इस बात को लेकर है कि जो समिधान के सक्ति हैं वो वेक्तिनिस्ट है या वेक्तियों को समिधान से सक्ति मिली है या समिधान को वेक्तियों ने सक्ति परदत की है इस बात को लेकर है तो अपने ब्रीटिस परभाव है यहां पर वहां पर हां यहां पर टहनि की जो दूसरी माड़न थे था स्वय वह हमारे संविधान में कैसे छोदा में दर्ज है एक मैंने आपको पहला लक्षन बता है यह बताए था कि ये बिरिटिस पर बाव है सब कर और British प्रिणाले से हमारे यहां प्रिणाम है यह सत्य बात है दूसरी यह नकरात्मक है देखो नकरात्मक और सकरात्मक अब किसी चीज को बोलते हैं तो उसके दो सेंस होते हैं नकरात्मक का मतलब होता है देखो यह नकरात्मक क्यों है समानता या बराबरी की बात करता है समानता या बराबरी की बात इसमें की गई है कि सभी के लिए समान विधियां होंगी सभी के लिए बराबर विधियां होंगी यह नकरात्मक है क्योंकि किसी को कुछ अधिक विधिय यहां या विदियों के माद्देम से किसी व्यक्ति को व्यक्तियों के समूओं को व्यक्तियों के वरक को अधिक सकती नहीं दीगी है बलकि सब के लिए समान विधियां यहां पे काम मिलाई गी है और मैं बता दूँ आपको कि विदी के समख समता जो फ्रेज है वो अगर भारत दांडिक विधियां जिसके मादम से दंड दिया जाता है और एक ऐसी विधियां भी होती हैं जो समाजिक विधियां बोलते हैं जो समाजिक कल्यान के लिए समाजिक सुधार के लिए लाई जाती हैं तो विधि के समक्षमता का जो प्रमुक भाव है वो दांडिक विधि में न बोलते हैं नाकारात्मक है दूसरा यह होगी क्लियर कि एवी डायसी ने विदी के जो विदी का जो रूल ओफ लाह है उसका उसका पारट है जो हमरे समिधान में समलिट किया गया है अब हम इसकी तीसरी विदी होगी और कोई भी विदी से उपर नहीं होगा देखो समान विदी विदी से उपर कोई नहीं विदी से उपर कोई नहीं है तो समान विदी तो अभी हमारे सामने आईगी थी पहले वाले में समान विदी का मतलब है सब के लिए बराबर विधिया, कोई उंचा हो, नीचा हो, किसी की धर्म दूसरा हो, जाती दूसरा हो, या लिंक दूसरा हो, बच्चा हो, वैस्क हो, वर्द्ध हो, सब के लिए विधिकेशी होगी, बराबर होगी, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, लेकिन वास्ते में अगर हम देखते हैं, तो देखो समानता को जो स्थापित करने का उद्देश से है, वो नियायपुरुन समाज की स्थापना करना है, और नियायपुरुन समाज की स्थापना कब हो पाएगी, नियायपुरुन समाज की स्थापना तब हो पाएगी, जब हम ये कहें कि जो लोग वंचित हैं उनको कुछ अधिक दिया जाए यहाँ पर क्या हो रहा देखो यहाँ पर सब को बराबर मिलना है सब को बराबर मिल रहा है जबकि अगर सकरात्मक अर्थ में होता तो इस अर्थ में होता कि जो कमजोर है उसको अधिक मिलना चीए था तो चुकि सब को बराबर समान विदी से ट्रीट किया जा रहा है यहां पे इसलिए विदी के समक्षम्ता जो है ट्रम है उसको नकरात्मक सेंस में घरन किया गया है या अगर एक सब्द में अगर अर्थ जानना हो इस पूरी ट्रिम का विधी के समक्समता तुम इसका एक लाइन में अर्थ लिख सकता हूं और उससे भी इसका अर्थ निकल सकता है और इसका अर्थ यह हो सकता है विशेशा दिखारों की अनुपस्तिती विशेशा दिखारों की अनुपस्तिती अब मैं समझता हूँ कि बिलकुल आपके दिमाग में क्लीर हो गया हो गया कि विधी के समख संदा क्या है यह विशेशा दिखार किसी के पास भी नहीं है चे राजा है या रंक है या फिर कोई और किसी जाती ध्रम का होगा, किसी छेतर विशेस का होगा, किसी वरण का होगा, गोरा होगा, काला होगा, वो उसके लिए जो विदिया हैं, वो बिल्कुल बराबर हैं, सब के लिए नहीं, विशेस अदिकार किसी को नहीं दिये गए हैं इसलिए भी इसको हम negative sense में काम में लेते हैं तो यह है विदी के समख्ष संता अब दूसरा जो ट्रम है वो है विदीयों का समान सरक्षन विदीयों का समान सरक्षन पुना मैं इस गोले को कर रहा हूँ वापिस यहां पे विदियां है यहां पे विदी है विदी का मतलब है एक से एक विदी और एक विदी का मतलब यह नहीं कि वो विदी एक ही बनी हुई है विदी का एक मतलब है एक रुपता विदी एक ही होगी इनके लिए सभी वेक्तियों के लिए सभी नागरिकों के लिए तो विदी का सब अर्थ जो यहां पे है वो एक से है एक रूपता को लेकर है विदी की एक रूपता को दरसा रहा है और यहां पे जब मैं बोल रहा हूं विदियों का सम्मान सेलक्षन तो यहां पे विदियां बहुत सारी है यहनी क्या है विदियों की संख्या है वो अलग- चाहरा है न्यायपूर्ण समाज न्यायपूर्ण देश या राज्य की स्थापना करना चाहरा है तो न्यायपूर्ण समाज या राज्य की स्थापना करने के लिए पहले भाग में क्या हुआ है विदी के समख शंताय में क्या हुआ है सब को बराबर कर दिया गया है यहां पर यानि विशेशादिकारों की अनुपस्तिति कर दिया गई है अगर मैं समिधान लागू होने से पहले की बात करूँ तो आप यह पाओगे कि भारतिय समाज में किस अधर की राजनतिक आर्थिक धार्मिक जातिय विविन प्रकार के भैद भाव रहे हैं तो पहले आटिकल से किया वा देगो पहली स्प्रेज से क्या हुआ है विशेशादिकारों की अनुपस्तिती कर दिगई है अर्थार थे पहले जो विशेशादिकार मिले वे थे समानता की स्थापना करना है। लेकिन हम देखते हैं कि क्या वास्तों में यहां पे विश्य साधिकारों की अनुपस्ति होने के बावजुद समानता की स्थापना हो गई क्या समाज में। नहीं हुई अगर हम आजादे के समिधान लागों होने की बाद की बात करें तो हम यह पाएंगे कि देखो समाज में कौन से कौन से कमजोर वरग थे देखिए पिछडे दलित महिलाएं वरद और जाती जन जाती समाज की वरग हैं विविन जो कलास हैं इनके अगर हम बात करें आजादे के बाद में यह पिछडे थे लेकिन पिछडे कब से थे आदी काल से प्राचिन काल से दलित दलित थे वो समाज की मुखे जारा में सामिलने थे बलकि समाज में कुछ जातियां कुछ धर्म विशेच के लोग थे जिनका सिक्सा पर परवाओ था अर्थियोस्ता पर परवाओ था ये पिछडे वे थे मैलाएं, वरद, जातियां, जन जातियां विकलांग तो ये जो वरग थे समाज के ये पिछडे वे थे, लेकिन अगर हम देखे हैं कि विशेचा दिकारों की अनुपस्तिती कर दे गई आज के बाद में तो ये कर दिया गया कि ये जो सब वरग है समाज के जो समाज का समर्द वरग था इनके साथ ये बराबरत की इस्तिती में नहीं आ सकते थे इने सेश जो समाज हमें बात कर लूँ सेश समाज सेश या मैं कह सकता हूं विक्सित या आर्थिक विक्सित उसके साथ वेसे साथ एकाराओं कि समाप अनुपसिती हो गई अब लेकन अब क्या हुआ है अब भी ये वरग समाज में हासियज़ पर है नीचले पाइदान पर है अब इनको क्या करना है वास्ता में समांता क्या है न्याइपुरुन समानता है, तो न्याइपुरुन समानता करती होगा, कि समाज में कमोबेस, सभी वर्गों, जातियों, धर्मों, समुदायों, जो नसले हैं, उनकी स्तिती है, वो समान होने चाहिए, लेकिन समान कैसे होगी, ये समान इस दूसरी फ्रेज से करने का प्रियाज सिरगेंस कि Camera एक पहली में केवल वेधबाग को मिटाया गया है सब को समान बना दिया गया गए अब देखो दूसरे जो सपीधियो का सम्मान सेरेक्ष्ण है उसमें इसको मिलाने का परियाज किया गया है वो हमें समझते है कि कैसे मिटा है गया है तो पहली बात तो विदियों का समान सेलेक्षन यह जो फ्रेज है यह अमरीकी समिधान से प्रभावित है अमरीकी सिस्टम से प्रभावित है अमरीकी जो राजनितिक प्रणाली है उससे प्रभावित है नम्बर दो बात यह सकरात्मख है अभी हम पड़ चुके हैं कि जो उपर वाली थी, Terms नाकरात्मख थी क्योंकि वो क्योल सब को ब्राबर बना रही थी कानूनी डूप से ब्राबर बना रही थी, वास्तिक डूप से समानताग स्थापना नहीं हो पा रही थी तो यह सकरातमक क्यों है? क्योंकि ये जो कमजोर वरग है, बनस्चित वरग है या विकास की दोड़ में पिछड़ गए है उनको कुछ push कर रही है, थोड़ा सा उसको अग dire बढ़ा रही है, ये नि विशेश कुछ लाब दे रही है उनको तो अमेरिकी है सकरात्मक है और दूसरा इसका जो भाव है अगर मैं कहते हूं विदियों का समान स्रक्षन का अर्थ क्या है तो मैं एक लाइन में इसका अर्थ हम यह जान सकते हैं कि समान लोगों के साथ समान विवार समान लोगों के साथ समान विवार और ए समान लोगों के साथ ए समान वेवार ए समान लोगों के साथ ए समान वेवार ये इस विदियों का जो समान सेलक्षन है इसका वास्तिक नहितार्थ है तो नहितार्थ क्या हुआ समान लोगों के साथ समान वेवार एक example के मद्यम से अगर हम लोग समझें इस बात को तो हम यह समझेंगे कि कैसे समान लोगों के साथ समान विवार होगा माले जिए राज्य है वो अपने यहां पे और राज्य के जो कुछी काई है या राज्य अपने यहां पे खेलों का आयजन करता है और खेलों के आयजन में क्या करता है वो एक दोड परतियों के तक आयजन करता है दोड का आयजन करेगा राज्य सभी नागरिकों के मद्य एक राज्य के सभी नागरिक हैं वो दोड में भाग लेंगे और यह तरह करेगा राज्य राजे पुरुषकार देगा, किसको देगा, जो दोड में प्रिथमस्थान प्राप्त करेगा, अब दोड दोडने के लिए, यहां पे देखें हम ध्यान से, दोड दोडने के लिए कौन-कौन लोग आये हैं, राजे में कौन-कौन लोग हैं देखो, राजे में कौन से लोग ह और फिर हम कह सकते हैं कि युवा भी हैं और राज्ये दोड का आयोजन कर रहा है हमें ये समझ लेना है राज्ये जो प्रथम आएगा दोड में जो प्रथम इस्थान प्राप करेगा उसको सम्मनित करेगा, विस्याष सुविधाय देगा पुरुष कर देगा तो अब क्या होगा अगर हम अनुमान लगाएं ये चारों वेक्ति इस लाइन में खड़े हो व्रद भी हैं महिलाएं भी हैं विकलांग भी हैं युवा हैं और दोड का आयोजन हो क्या सांसेज रहेंगे क्या मैं अगर सबसे नीचे ले पाइदान के बात करने तो विकलांग भीक्ति जो खड़ा हुआ है यहां पे तो उसके साथ समानता का वेवार हुआ है क्या वो युवा के बराबर है जो बिल्कुल हस्त पुस्ट है उसके सररिक छमता है वो बिल्कुल अच्छी है ये विकलांग है वेचरा जैसे इसके टांग भी नहीं है हाथ भी नहीं है ये भी दोड़ रहा है बैलाएं है उनके सररिक बनावट भिनपरकार की है वर्द है उन से यहां पी यह है कि वर्दों के लिए अलग्विदिया हो मेलाओं के लिए अलग्विदिया हो बीगरांगों के लिए अलग्व हो और सब्सक्राइबrån की दोड़ हो आशन वर्दों इसल आई जब कहा रहा हू उन करे सा trois हो न कि सहा हुए किस समान है बर तो वर्द उनको एक लाएं पिर ऐ समानों लोग यह मा लेता है कि वुगलांग थे वह बाकी समाज समाज से ऐसमान है अर्थारत बाकी सारे लोग तो सारे रिक रूप से सक्षम हैं मजबूत हैं लेकिन विकलांग सारे रूप से अपंग है यह तो यह समान बाकी समान से समाज से ऐसमान हो गए तो ऐसमान लोगों के साथ ऐसमान विवार तो इनके साथ ऐसमान विवार होना ची और समान लोगों के साथ समान विवार के जए यह है विदियों का समान सरक्षन यानि हम यह कह सकते हैं दोड के नियमों में जब दोड के नियम बनाए गए थे राज्जे के दवरा पुरुष वरद्ध शब दोड़ रहे हैं तो वो क्या है वो तो ये वाले इस जो शुति है जिसमें सब एक साथ दोड़ रहे हैं वो तो है विदी के समक संता सब विदी के सामने बराबर हैं सब को बराबर ट्रिट के दा रहा है दूसरे वाले जो फ्रेज है विदियों का सम्मान सेलक्षन इसका मतलब है जो वंचित वरग है या विशेश आवसेक्टा वाले जो वरग है उनको विशेश कानूनों के साथ ट्रीट किया जाएगा यानि इनको अगर हम कुछ लाब भी देंगे तो यह समानता के अधिकार का उलंगन नहीं होगा माले जिये दोड का एजन हुआ ऐसी स्थिति में और दोड थी माले जिये एक किलोमेटर की तो एक किलोमेटर की दोड यहां पे खतम हो जाएगी और सुरुवात यहां से होनी थी दोड के इधर आएगे तो माले जिये एक किलोमेटर की दोड में सबसे सबसे आगे का लाइन में जो खड़ा करा गए है विकलांग को सबसे अंध में कोन आएगा युवा यह जयादा दोड लगानी पढ़ रहे है दोड को जेतने के लिए विकलांग को कम ही लगानी पढ़ेगी क्योंकि वो सारीग रुख से अक्षम है अर्थाट राज्य क्या करता है राज्य वंचित या कमजोर या ऐसहाई या अफंग या निर्धन या हम किसी भी तरह से कमजोर वर्ग मान सकते हैं के लिए विशेश सुईधाओं की विशेश कानूनों की विवस्ता करेगा उनको एक ही कानून से ट्रिट नहीं करेगा नहीं तो समानता के वास्तविक लक्षों की प्राप्ति नहीं हो पाएगी और निया एपरुन समाज की स्थापना नहीं हो पाएगी तो यह है विदियों का समान से लक्षन और हम देखते हैं कि हमारे भारती राज्य या समाज में हम देखते हैं कि अलग-अलग जो वरग हैं समाज में, उनके लिए अलग-अलग कानून मिने वे हैं, मैलाओं के लिए अलग हैं, आदिवासियों के अलग हैं, अनुसोची जातियों के अलग हैं, और जो विकलांग हैं उनके लिए अलग है तो अलग-अलग कानूनों से अलग-अलग जो वरग हैं वो सासित हो यह है विदियों का सम्मान स्रक्षन यानि समान लोगों के साथ समान विवार और ए समान लोगों के साथ ए समान विवार यह विदियों का समान स्रक्षन है अब मैं और आगे इसमें बा तो ये जो विदियों के सभण समानता है और विदियों का समान स्रक्षण है इस आर्टिकल में एक-डू बातें हमें और जान लेनी है पहला दो यह जानना देख मैं कि ये जो आर्टिकल है अनुछेट 14 जो है किस में किसको मिलावा हैということ जो मूल दिकार है अनुछे चोदा में किसको मिलावा है तो नमर एक बात तो देखो वेक्टी को मिलावा है यह हमें ध्यान देना है और जब मैंने वेक्टी सब दियां पर लिखा है तो इसका मतलब है यह भारती नागरी को भी मिलावा है और जो विदेशी वेक्टी भारत मे इस दो समानता है, उन्हें के बोशे को मिलेगी, नागरिक को मिलेगी, बलकि विदिक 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 से आसे यह है कि जैसे कोई company है, कोई नीगम है, कोई सहिंस्ता है, society है, समीती है, ये भी क्या है? समीती, निगम, सैस्था यानि राज्य अपने कानून से जब कानून बनाएगा तो इनके साथ भी कोई भेदभाव पुरुन व्यवार नहीं हो पाए विदी है, वो इनके साथ भी कोई भेदभाव पुरुन व्यवार नहीं कर दे ये भी इस बात में नहीं थे दूसरा विदिक वेक्ति को मिला हुआ है ये और तीसरा गर मैं ये कहूँ तो एक most popular सवाल जो है इस article से जो बनता है प्राकृतिक न्याय प्राकृतिक न्याय पर आधारित अनुच्छेद जैई यको बहुत सारीuishन पुछहओ है कि ने वनिमी के भारतिय समिधाना कौन सा आर्टिकल कोन सा अनुच्छेद है वो प्राकृतिक न्याय के स्थापना करता है अन्सरा है का आर्टिकल 4 कैसे करता है देखो प्राकृतिक न्याय का मतलब है अब शक्रात्य प्रकृतिति न्याइ एंडि कुछ न्याइक ऐसे इस इस्य स्ट मून हैं, जो प्रकॉर्ति, परति, प्रकृति होने की नाते ही मिलती तो प्राकृतिक न्याई का मतलब है universal truth, सारवभुमिक सत्य, तो देखो प्राकृतिक न्याई का सिधान कहता है कि व्यक्ति है उसको न्याई मिले, चैए वो किसी विवरक का हो, जाती का हो, धर्म का हो, छेत्र का हो, तो जो विदियों का समान, स्रक्षन वाला जो अपन्द मे आपको बता रहा था कि अलग-अलग व्यक्ति हैं समाज में, उनके लिए अलग-अलग विदियों होंगी, तो अलग-अलग व्यक्तियों के लिए अलग-अलग जब विदियों होंगी, तो इससे क्या होगा, प्राकृतिक न्याईगी स्थापना होगी, अग नहीं होगी, हो मूल धाचा मान दखा है कि जो विदी का सासन है विदी का तो सासन है वो समिधान का मूल धाचा है और इसमें संसद है वो समिधानिक संसोद्नों के माद्यम से भी प्रिवर्तन नहीं कर सकती प्रिवर्तन नहीं ला सकती ये इस आर्टिकल की जो है मुख्य विजिष ताग्य और लेकिन ऐसा भी नहीं है कुछ सम्षबबुद भी आ कुछ विजिष प्रश्थितियों में अपवद्ह है वो जो अपवद्हें वो कैसे अपवद्हें वो विधियों का समानिल शरक्षन या nidh विभी ने बेखती तो उनको कुछ विदियों से छूट दी गई है उन्मुक्ति दी गई है जो उनके पद के दाइत्वां को पूरा करने के लिए या सुचरुरुप्ट से पूरण करने के लिए आवसेख हैं तो हम उसको यह नहीं कह सकते कि यह समानता क्यादिकार का उलंगन है या समता के अधिकार का फवाद है लेगर हम यह कह सकते हैं कि विशेश उन्मुक्तियां प्राप्त हैं छूट प्राप्त हैं तो वो कौनसी कोसी है देखो एक जार प्रनुछ तीन 601 के तहत आपने को याद रखना है कौनसी कौनसी उन्मुक्तियां руб Miche कि शमय किये गए किसी भी कारिये के लिए किसी भी न्याले में जवाब दैता नहीं रखी गई है अर्थार्थ समयधानिक पदने रास्टरपती और राजेपाल अनुचिया 368 के तहट अपने पद पर रहते हुए जो कारी उन्होंने किये हैं उनकारियों की जो जवाब दैता है किसी भी न्याले में नहीं हैं कोई भी न्याले उनसे यह नहीं पूछ सकता कि यह कारी आपने क्यों किया यह तरक संगत था या नहीं था नियाले इनसे किसी भी तरह का न्याले कोई सवाल जबाब नहीं कर सकता एक और इंपोर्टेंट में बताऊं आपको 105 गarna 294 संगे विश्युशाद यव दिकार आपने सुना होगा संसदिये विश्यसादिकार निया निया कैarya करते हुए संग्यार करने कृफर मत को रकते हुए अगर कोई घरतता है तो वो ऐशा जो कारिय है उस पर उनको सभी तरगी उन्मुक्तियां प्राप्त है किसी न्याले में के खिलाब कोई वाद नहीं चला जा सकता उन कारियों के लिए कोई उन मतों के लिए उन भयानों के लिए उन भासनों के लिए कोई भी न्याले में को दंडित नहीं कर सकता औ और राज्य विधान मंडल के सदस्यों को भी प्राप्त है अर्थात राज्य विधान सवावों में राज्य विधान सवा के सदस्य के रूप में उनके द्वारा किये गए कोई कारिये दिये गए मत्ध, भासंग, अभिवेक्ति, विचार के प्रतिवों जबाब दे नहीं है को कोई भी नयाले उनको इसके लिए नहीं कर सकता इसके लाद देखो और भी बहुत सार इपद हैं जिनको कुछ विश्यास उन्मुक्तियां दी गई हैं जिनको हम विदी के समख्ष समता के दाएरे में बांध नहीं सकते तो वह कौन से कौन से हैं और डिप्लोमेटिक हैं कूट निटी क्या हो गए मैं बात करों गर्राजदूत हैं यह इडि नहीं कर सकते तो यह कुछ विश्यास उन्मुक्तियां दी गई है यह शमानता को दिकार है विदी के श्रॅक्ष शमता उलंगन है लेकिन मोटे तोर पर उनके जो पद हैं और उनके जो कारिये हैं उनका कर्ते तो यह इसमें विशेस रूप से थी एक देखो मैंने जब यह विदी के समख समता और विदियों का सम्मान स्रक्षन जब सब काम में लिया था बार बार तो मैंने आपको बताए था कि राज्ये विशेस वर्गों के लिए और विशेस जो समुदाय हैं या वन्चित तबका उन वर्ग का अर्थ इस आर्टिकल में कहीं नहीं है कि कौन सा वर्ग होगा अलग-अलग वर्गों के लिए कौन से कानून होगा समान लोग कैसे होंगी यानि समान ए समान वर्ग की पहचान करना इस सारा का सारा कारिये सुप्रीम कोर्ट देखता है और वो ही अपने विविन ज तारकिक यह नहीं वर्गों का निर्धारण और वर्गों के लिए जो कानून बने गए वो कैसे होने चाहिए तारकिक तो एक सवाल यह बनता है समय रज्ज जब अलग-अलग विदियाँ पारित करता है तो वह तारक किक तो यहित अर्चल ठीकल अर्टिकल 14 मरे से मज़ता होंगा कि आर्टिकल 14 में जो दोनों फ्रेज है वह आपको ठेक से समझ बनाइए हूंगी वध वद धन्य वाद